दोस्तों, क्या Vedanta Stock में एज ए Retail इन्वेस्टर आने वाले समय के लिए हमें इन्वेस्टमेंट करना चाहिए? क्या इसमें वाकई में मल्टीबैगर रिटर्न्स देने का पोटेंशियल है? क्या इसके स्टॉक वाकई में फंडामेंटली स्ट्रांग है? आने वाले समय में Demerger की वजह से क्या चेंजेस हो सकते हैं इसमें, और टेक्निकली क्या ये बाइंग लेवल्स पे है या नहीं? नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका एक बार फिर से Stock4Retail पर stock market से जुड़ी एक नई जानकारी के साथ। दोस्तों, इस छोटी सी और टू द पॉइंट वीडियो में हम Vedanta के रिसेंट Demerger के बाद आने वाले समय के लिए एनालिसिस करेंगे और देखेंगे कि क्या हमें इसमें इन्वेस्टमेंट करना चाहिए या नहीं। तो वीडियो को यहाँ पे पूरा देखिए और कुछ नया सीखिए और वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा, ठीक है। तो ये रिसेंटली हम सबको पता है कि Vedanta ने Demerger अनाउंस कर दिया है और Demerger अनाउंस किया इन्होंने 29 सितंबर 2023 को। और ये Demerger बेसिकली इन्होंने अनाउंस किया अपना जो बड़ा हाथी है, बड़े हाथी के फॉर्म में Vedanta हो चुका है, उसको छः कंपनियों में, यानी कि एग्जिस्टिंग Vedanta के साथ प्लस फाइव कंपनियों में, फाइव बिजनेसेस में डीमर्ज करने का। अब यहाँ पे सबसे बड़ा सवाल ये आता है कि क्या इन सभी पांचों कंपनियों में वही पोटेंशियल रहेगा जो कि Vedanta में था? तो इसके लिए हमें देखना होगा कि कौन से बिजनेसेस में ये डीमर्ज करने वाले हैं। तो यहाँ पे आप ध्यान दीजिए तो Vedanta aluminium, oil and gas, Vedanta power, Vedanta steel and ferrous metals, Vedanta base metals and Vedanta limited यहाँ पे रहने ही रहने वाली है। तो ये जो पांचों कंपनी है, इस कंपनी से डीमर्ज होंगी Vedanta लिमिटेड से, ये पांचों की पांचों सेपरेट नीश पे काम करेंगी, यानी कि एल्यूमिनियम हो, Oil & Gas हो, power, steel and ferrous metals, base metals. तो बेसिकली जो बिजनेसेस का कॉन्ग्लोमरेट था, एक ही बिजनेस में ये जो Vedanta लिमिटेड के अंडर में ये कामकाज कर रहा था, ये डीमर्ज होने वाली है छह की छह कंपनियों में, ठीक है। अब ऐसे में Vedanta लिमिटेड ओवरऑल देखा जाए तो हमें ये समझना होगा कि क्या अपॉर्चुनिटीज हो सकती हैं इसमें आने वाले समय के लिए, ठीक है। चलिए अब यहाँ पे ध्यान दीजिए dividend पर। Dividend ध्यान दीजिए तो आप देख सकते हैं कि dividend इनका पे आउट रहा है करीब करीब पचासी हजार करोड़ रुपए के आसपास, यानी ऑन एन एवरेज हर साल ये 8,500 करोड़ के आसपास dividend पे आउट करते नजर आ रहे हैं। लेकिन ध्यान दीजिए तो इसका bulk of the dividend disburse हुआ है 2022 और 2023 में। तो जो भी आपको समझ में आ रहा होगा इसको देखते हुए आप क्लियर कट कमेंट्स में ज़रूर बताइए, आगे हम डिटेल में इस पे डिस्कशन करेंगे जब हम dividend के बारे में बात करेंगे इसकी। यहाँ पे देख लेते हैं कि फंडामेंटल्स क्या कहते हैं Vedanta लिमिटेड के। तो आप ध्यान दीजिए, आपको dividend yield 45.6% के आसपास दे रही है, यानी कि अगर ऐसे ही dividend देती रही तो आपका जो इन्वेस्टेड अमाउंट है वो दो ढाई साल में ही dividend के फॉर्म में ही वापस कर देंगे। अब ये प्रैक्टिकली पॉसिबल है या नहीं, ये तो आने वाला समय ही बताएगा। कंपनी यहाँ पे प्रॉफिटेबल है, कैश फ्लो हालांकि नेगेटिव है, पेट्रोस्की स्कोर के हिसाब से लॉन्ग टर्म के लिए फिट बैठ रही है, ग्राहम नंबर के हिसाब से यहाँ पे करंटली सस्ते दाम पे मिल रही है, रिटर्न ऑन इक्विटी बेहतरीन है, रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड बेहतरीन है। डेट यहाँ पे छाछठ हजार करोड़ का है, डेट टू इक्विटी 1.69 है, डेट का बहुत ही ज़्यादा प्रेशर रहने वाला है। प्राइस टू अर्निंग रेशियो के हिसाब से आपको लग रहा होगा कि अंडर वैल्यूड है, बट पीजी रेशियो के हिसाब से ओवर वैल्यूड यहाँ पे जोन में ट्रेड कर रहा है। तो फंडामेंटली हम देख रहे हैं कि कंपनी स्ट्रांग है बट कुछ पैरामीटर्स इसके बहुत ज़्यादा नेगेटिव है, जैसे कि यहाँ पे पीजी रेशियो के हिसाब से ओवर वैल्यूड दिख रहा है और साथ ही साथ डेट इसके पास बहुत ज़्यादा है। ऐसे में हमें ये देखना होगा कि आने वाले समय के लिए इसका जो फाइनेंशियल्स है वो कैसा परफॉर्म कर सकता है। ठीक है, चलिए अब यहाँ पे ध्यान देते हैं शेयर होल्डिंग पैटर्न पर। तो हमने देखा 63% के आसपास प्रमोटर्स तो हैं, लेकिन 100% of the promoter share holding की प्लेजिंग हो रखी है। जनरली किसी कंपनी में अगर शेयर होल्डिंग की प्रमोटर शेयर होल्डिंग की प्लेजिंग हो रखी है, ऐसी कंपनियां हम कंसीडर नहीं करते हैं और ऐसी कंपनियों में जनरली इन्वेस्टमेंट इवन इंस्टीट्यूशंस भी नहीं करते हैं। लेकिन आप ध्यान दीजिए तो यहाँ पे to the contrast of the point institutions अच्छे खासे बने हुए हैं, हालांकि म्यूचुअल फंड्स निकलते हुए नजर आ रहे हैं, पब्लिक शेयर होल्डिंग 17% के आसपास है। तो जिस कंपनी में अगर 15% से ज़्यादा इंस्टीट्यूशंस है, उसमें 40-50% से ज़्यादा प्रमोटर्स हैं, प्रमोटर शेयर होल्डिंग की प्लेजिंग नहीं हो रखी, ऐसी कंपनी में बिना किसी फाइनेंशियल एनालिसिस के हम इन्वेस्टमेंट करते हैं तो हमें रिटर्न्स मिलने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। अब बेस्ड ऑन दिस इन्फॉर्मेशन आप यहाँ पर क्लियर कट डिसाइड कर सकते हैं कि Vedanta में हमें क्या करना चाहिए। अब यहाँ पे ध्यान दीजिए तो आप देख सकते हैं कि जैसे हमने देखा dividend yield 45% के आसपास है, हर एक हज़ार रुपये के इन्वेस्टमेंट पे चार सौ इकतालीस रुपये यहाँ पे dividend मिलेगा। अगर ये पिछले 2-3 साल का जो ट्रैक रिकॉर्ड है dividend का वो कंटिन्यू करते हैं आने वाले समय में। अब कंटिन्यू इन द सेंस कि अगले एक डेढ़ साल में हमें सारी की सारी कंपनियां यहाँ पे डीमर्ज होती हुई दिखाई देंगी, 5-6 अलग अलग एंटिटीज हमें लिस्ट होती हुई दिखाई देंगी stock market में। वन इज टू वन के रेशियो का सबको शेयर्स मिल जाएगा अगर किसी के पास Vedanta लिमिटेड का share है तो। ऐसे में dividend ये वाला जो आंकड़ा है ये चेंज होता हुआ नजर आएगा। तो Vedanta में हो सकता है हमें अच्छा खासा dividend कंटिन्यू मिले, बट इसके जो बिजनेसेस हैं उसमें थोड़े बहुत हमें चेंजेस देखने को मिल सकते हैं। लेकिन हम एक्सपेक्ट करें कि अगर किसी के पास करंटली ये शेयर्स हैं Vedanta के और उनके पास डीलिस्टिंग के बाद भी ऐसे dividend कंटिन्यू रहे सारे शेयर्स में, तो हर दो साल पे, दो ढाई साल पे यहाँ पे इन्वेस्टेड अमाउंट जो है dividend के फॉर्म में रिटर्न्स मिलता रहेगा। तो ये एक बड़ी बात है, कोई कंपनी अगर हर दो ढाई साल तीन साल पे इन्वेस्टेड अमाउंट को dividend के फॉर्म में, पैसिव सोर्स ऑफ अर्निंग के फॉर्म में वापस दे दे रही है, तो ऐसे में कंपनी हर दो तीन साल पे मल्टी बैगर रिटर्न्स देती आ रही है अपने एग्जिस्टिंग इन्वेस्टर्स को। तो ये बात लॉजिकली हमें समझना होगा। ठीक है, चलिए अब यहाँ पे देखिए तो 2014 में बात करते हैं। 2014 में महज डेढ़ दो रुपए के आसपास dividend था, यहाँ पे करीब करीब चार रुपए के आसपास dividend दिया था। 2015 में ढाई रुपए का dividend, यहाँ पे साढ़े तीन रुपए का dividend, तो ऑल इन ऑल यहाँ पे करीब करीब साढ़े पाँच रुपए का dividend. 2016 में केवल डेढ़ रुपए का dividend. 2017 आते आते काफ़ी सारे चेंजेस हुए, सत्रह रुपए का dividend हो गया, इक्कीस रुपए का 2018 में, सत्रह रुपए का, उनतालीस रुपए का टोटल 2018 में, लेकिन 2019 में फिर से डेढ़ रुपए का। तो यहाँ पे कंसिस्टेंसी नज़र नहीं आई dividend के फॉर्म में। Dividend अगर कोई कंपनी दे रही है और dividend yield में उसके कहीं ना कहीं से थोड़ी बहुत ग्रोथ हो रही है, तो ऐसी कंपनियों को हम एक sustainable dividend point of view से देख सकते हैं। बट यहाँ पे आप देखिए तो किसी साल में आपको एक अच्छा dividend दिया है, 2019 में यहाँ पर dividend नहीं दिया, 2020 में तेरह रुपए का dividend, 2021 में बहुत बेहतरीन dividend, 22 में dividend बेहतरीन, 23 में और अच्छा dividend. तो यहाँ पे हम कह सकते हैं कि हम एक dividend के लिए इसको ट्रस्ट नहीं कर सकते। हालांकि अगर ये ऐसा dividend देते रहे जैसा कि पिछले दो साल में दिया है तो हमारे लिए एक अच्छा खासा पैसिव सोर्स ऑफ अर्निंग हो सकती है इससे। एक दिन के कैंडल स्टिक चार्ट की बात करें टेक्निकल एनालिसिस में तो इसमें गिरावट हमें देखने को मिल रही है। और ऑल टाइम चार्ट की बात करें तो यहाँ पे कुछ इंटरेस्टिंग बातें आपको समझ में आएंगी। अब देखिए 2005 में पैंतीस रुपए का स्टॉक था, 2010 आते आते ये चार सौ साढ़े चार सौ का हुआ, फिर 2013 आते आते एक सौ इकतीस रुपये का हुआ, फिर इसमें अपवर्ड मूवमेंट देखी गई 2018 में तीन सौ उन्नीस रुपये का, फिर गिरावट हुई 2020 में महज साठ रुपये का, फिर यहाँ पे 2022 में साढ़े चार सौ रुपये के आसपास और करंटली यहाँ पे दो सौ बीस, दो सौ बाईस रुपये के आसपास ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है। तो ऐसे में इस स्टॉक में आप देखिए तो आपको क्या दिख रहा है, एक साइनोसोडियल काइंड ऑफ वेव दिख रही है, राइट। साइनोसोडियल मीन्स कभी हाई बनाता है, कभी लो बनाता है, फिर उसी के आसपास का हाई बनाता है, फिर उसी के आसपास का लो बनाता है। तो बेसिकली ये जो लो और हाई है ये अगर कोई इसमें पकड़े तो ना सिर्फ अच्छा dividend पा सकता है बल्कि एक अच्छा खासा स्विंग में प्रॉफिट ले जा सकता है, multi bagger profit within a short span time period. यहाँ पे कहने का मतलब ये लॉन्ग टर्म के लिए ये स्टॉक आपको अच्छा रिटर्न्स ना दे बट स्विंग ट्रेड में अच्छा खासा प्रॉफिट दे सकता है। और करंटली हम देख रहे हैं कि स्विंग ट्रेड में एक अच्छा डिस्काउंट मिल रहा है, इसमें Demerger भी होने वाला है और पास्ट हिस्ट्री इनका dividend का अच्छा ट्रैक रिकॉर्ड रहा है। तो ऐसे में हम कह सकते हैं कि ये स्टॉक हमारी पोर्टफोलियो में dividend Investing के पर्पस से हो सकता है, ना कि ग्रोथ के पर्पस से। ठीक है, तो I think यहाँ पे क्लियरली आपको समझ में आ गया होगा कि Vedanta ऑल इन ऑल कैसा स्टॉक है और आने वाले समय के लिए क्या स्कोप हो सकता है इसमें ओवरऑल ग्रोथ का। तो इस वीडियो में फिलहाल इतना ही दोस्तों, उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आई होगी, तो इसमें दी गई जानकारी आपके काम की होगी। वीडियो को लाइक करिए, कोई भी सवाल है तो कमेंट जरूर करिए और वीडियो को अपने दोस्तों में शेयर करिए। और दोस्तों यहाँ पे डिस्क्लेमर कि हमारी वीडियोज़ में किसी तरह का रिकमेंडेशन नहीं होता है किसी भी stocks के बारे में कि आप हमारे द्वारा डिस्कस किए गए stocks में इन्वेस्टमेंट करिए। हम आप लोगों के लिए इन्फॉर्मेशन लाते हैं ताकि आप सीख सकें और एक प्रॉफिटेबल इन्वेस्टर बनने की राह पर आगे बढ़ सकें।